नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। लोकतांत्रिक और संवैधानिक मूल्यों को कुचल देने पर आमदा यह मोदी सरकार सड़क से लेकर संसद तक तो मनमानी कर ही रही है, लेकिन अब इस सरकार ने न्यायपालिका को भी अपने जद में ले लिया है। सुप्रीम कोर्ट में भद्दी मनमानी मोदी सरकार ने शुरू कर दी है। अगर इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कोई ठोस निर्णय नहीं लिया तो यह बहुत बड़ी चुनौती बन जाएगी CJI चंद्रचूड़ के लिए। किसी अग्निपरीक्षा से कम यह सिचुएशन नहीं होने वाला है। दरअसल मोदी सरकार की तीन भद्दी मनमानियों के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं, जहां सुप्रीम कोर्ट से दुत्कार और फटकार के बावजूद भी यह मोदी सत्ता बेशर्मी से फिर वहीं पहुंच जाती है और अकड़ दिखाने लगती है। तीन तस्वीरें अपने स्क्रीन पर इस वक्त आप देखिए। पहली तस्वीर देखिए, यह है ED chief sanjay kumar mishra। दूसरी तस्वीर में आप देख रहे हैं, यह है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल। और फिर तीसरी तस्वीर देखिए, इसमें सेबी और गौतम अडानी को देखिए। ये तीनों तस्वीरें सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट से कनेक्ट हो रही हैं। अब इन तस्वीरों के जरिए हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट में मनमानी करने पर उतारू हो गई है, वो भी भद्दी मनमानी। सुप्रीम कोर्ट ने इन तीनों मामले में बड़े-बड़े आदेश जारी किए, लेकिन इन तीन मामलों के आदेश पर भी मोदी सरकार के कान पर जू नहीं रेंगी। उन्हें फर्क ही नहीं पड़ा कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है। उन्हें कोई असर नहीं हुआ कि न्यायपालिका से जो निर्देश आदेश आए हैं उसकी इज्जत करें, उसकी अवमानना तो ना करें, उसके खिलाफ इस तरीके से ना सामने आए कि देश भर में हम न्याय के मंदिर के लिए क्या मिसाल पेश कर रहे हैं, इसका भी ख्याल इस मोदी सरकार को ना रहे। आज जो बड़ी खबर सामने आई है वो यह है कि ED chief sanjay kumar mishra का एक्सटेंशन मोदी सरकार लेकर रहेगी। दरअसल 31 जुलाई को ही इन्हें नए ईडी चीफ की तलाश कर लेनी थी, लेकिन इन्होंने इस मामले में कुछ भी नहीं किया। अब तो महीने एकदम आखिर आखिर में है, जुलाई खत्म होने वाला है, अब तक तो नाम पता चल जाना चाहिए था कि ईडी चीफ नया कौन सा है। लेकिन जरा देखिए, सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर से मोदी सरकार मुंह उठाकर पहुंच गई है कि हुजूर मुझे संजय कुमार मिश्रा ही चाहिए, इसके अलावा मुझे कोई नजर नहीं आ रहा, घर बार नजर नहीं आता, संसार नजर नहीं आता जब चेहरा संजय मिश्रा का दिखता है। मोदी सरकार ने जिद ठान ली है कि मुझे संजय कुमार मिश्रा के अलावा कोई और अफसर नहीं चाहिए। नहीं आप बढ़ाएंगे कार्यकाल नवंबर तक तो कम से कम 15 अक्टूबर तक तो समय दीजिए।
इन्होंने कहा कि एफएटीएफ का रिव्यू चल रहा है और इसके लिए ही हमें संजय कुमार मिश्रा को बनाए रखना है। इससे पहले लगातार तीन एक्सटेंशन दे चुकी मोदी सरकार संजय मिश्रा के फेवर में यह दलीलें देती फिर रही हैं कि इनसे काबिल इस वक्त कोई अफसर नहीं, ये बहुत बड़े बड़े केस हैंडल कर रहे हैं। तो क्या संजय मिश्रा अपनी टीम को कोऑर्डिनेट नहीं करते हैं? तो क्या संजय मिश्रा के साथ काम करने वालों को भी कोई जानकारी नहीं है? ईडी में एकमात्र जानकार व्यक्ति वही है जिसके लिए मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट से भी भिड़ने को तैयार है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश का भी उल्लंघन करने को तैयार है। ग्यारह जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि आपने संजय कुमार मिश्रा को तीसरा एक्सटेंशन देकर अच्छा नहीं किया, यह पूरी तरीके से गैर कानूनी है, अवैध है। इस वजह से इकतीस जुलाई के बाद नए ईडी चीफ हमें दिखने चाहिए। मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी। नतीजा यह हुआ है कि आज फिर से मुंह उठाकर मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। अब इस मामले में जस्टिस बी आर गवई साहब ने कह दिया है कि ठीक है, हम सुनवाई करेंगे सत्ताईस जुलाई दोपहर साढ़े तीन बजे मिलिए। इसमें देखना होगा कि CJI चंद्रचूड़ के जज क्या फैसला देते हैं। उन सब की यह अग्निपरीक्षा है कि मोदी सरकार बार-बार सुप्रीम कोर्ट के फैसले की किस तरीके से अनदेखी कर देती है और अकड़ के साथ मुंह उठाकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाती है। यह तो केस नंबर वन है जो सबसे लेटेस्ट है, लेकिन अब आइए केस नंबर दो पर। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में चुनी हुई सरकार को ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार दिया था। अरविंद केजरीवाल खुश थे, उन्होंने तबादले भी कर दिए। और यह आदेश जब सुप्रीम कोर्ट से आया तो मोदी सरकार ने बहुत चालाकी से सुप्रीम कोर्ट में ग्रीष्मावकाश होने से एक दिन पहले ही उन्होंने एक अध्यादेश ला दिया और इस अध्यादेश में दिल्ली के मुख्यमंत्री के पावर को ही एकदम से खत्म कर दिया और कह दिया कि अंतिम मुहर लगाने की शक्ति फिर से एलजी की ही होगी और जो कमेटी बनी उसमें ब्यूरोक्रेट्स बैठेंगे, दिल्ली के सीएम के साथ दो एक से फैसला होगा। इसके खिलाफ फिर से अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। अब यहां भी मोदी सरकार की यह भद्दी मनमानी नहीं तो और क्या है। जब सुप्रीम कोर्ट ने आदेश जारी कर दिया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के पास बहुत सारे अधिकार हैं, वो उसका उपयोग कर सकते हैं, तो इन अधिकारों से मुख्यमंत्री को वंचित करने के लिए मोदी सरकार ने अध्यादेश ला दिया। यह भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ जाने जैसा नहीं लगता है कि मोदी सरकार को फर्क ही नहीं पड़ता कि देश की सर्वोच्च अदालत ने क्या निर्देश दिए। यहां अरविंद केजरीवाल से खुन्नस निकालने के लिए मोदी सरकार किस हद तक चली गई, उन्हें जरा भी यह भान नहीं रहा कि उन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट की कैसी अवहेलना कर दी है।
अब आते हैं इसी संबंध में तीसरे मुद्दे पर। तीसरा मुद्दा भी बेहद दिलचस्प है, देश भर में इसकी खूब चर्चा हुई। गौतम अडानी हिंडनबर्ग प्रकरण। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने काफी तेज एक्शन लिया था। CJI चंद्रचूड़ ने सुप्रीम कोर्ट की एक एक्सपर्ट कमेटी भी बनाई थी। उस कमेटी ने अपने तय सीमा में जवाब क्या दिया कि हमें समझ में नहीं आ रहा कि अडानी ने कहीं कोई गड़बड़ी की है या नहीं, इस वजह से सेबी ही इस मामले की जांच करे। यानी एक्सपर्ट कमेटी ने पहले ही हाथ खड़े कर दिए। जिन लोगों को इसमें एक्सपर्ट बनाया गया था वो अपने अपने विधा के मास्टर थे। अगर चाहते तो गौतम अडानी के मामले में एक निष्कर्ष पर पहुंच सकते थे और सेबी की भूमिका को लेकर भी वो एक निष्कर्ष पर पहुंच सकते थे। ऐसे में यह एक्सपर्ट कमेटी ने जैसे ही हाथ खड़े किए, सेबी भी इसमें चालाकी कर गई। सेबी को सुप्रीम कोर्ट ने दो महीने का समय दिया था। दो महीना जैसे ही नजदीक आने आने को हुआ तो तुरंत सेबी फिर से सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाल देती है और उनका कहना होता है कि अडानी का केस बहुत जटिल है, हिंडनबर्ग ने जो आरोप लगाए हैं उसमें हमें समझने में बहुत वक्त लगेगा, कम से कम छह महीना का समय दीजिए। और दूसरे मामले का एक एग्जाम्पल देते हुए सेबी का कहना था कि ऐसे मामले में एक साल से ऊपर का समय लगता है, हमें कम से कम छह महीना दीजिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त भी कहा कि ऑलरेडी आपने दो महीने गवा दिए हैं और फिर तीन महीने हम आपको और देते हैं, लेकिन इसके बाद भी हम कुछ नहीं सुनेंगे। लेकिन यहां बड़ा सवाल तो यह है, क्या मोदी सरकार की तरह सेबी भी वही नहीं करेगा जो मोदी सरकार उन्हें निर्देशित करेगी? सेबी क्या अगस्त में जब उनका डेडलाइन खत्म होने वाला है कि 14 अगस्त तक उन्हें रिपोर्ट सौंपनी है, गौतम अडानी के केस में हिंडनबर्ग का जो आरोप है उसमें क्या सच क्या झूठ है उसका पता लगाने के लिए, तो इसमें क्या गारंटी है कि सेबी सुप्रीम कोर्ट में मोदी सरकार की तरह ही एक बार फिर से याचिका नहीं डालने वाली है और कहेगी कि हुजूर 14 अगस्त नजदीक आ रहा है, हम जांच नहीं कर पाए, हमें और समय दीजिए। क्या सुप्रीम कोर्ट ऐसे मामले में लगातार समय पर समय ही देता रहेगा? और सेबी हो या फिर मोदी सरकार हो, मोदी सरकार ही सेबी को भी निर्देशित कर रही। ऐसे में इन तीनों मामले में डायरेक्टली मोदी सरकार की मनमानी या भद्दी मनमानी सुप्रीम कोर्ट में दिखाई पड़ने लगी। वहां पर 14 अगस्त को जैसे डेडलाइन समाप्त होगा, क्योंकि जब अतिरिक्त तीन महीने का समय सेबी को दे दिया गया था कि आप जांच कीजिए, वो भी पूरा होने वाला है। यकीन मानिए ये लोग अपनी रिपोर्ट में फिर कहेंगे कि मुझे कुछ और समय दीजिए। अगर रिपोर्ट आ गया, यह कहा जाएगा कि गौतम अडानी ने कुछ भी नहीं किया है। जांच कुछ इसी तरीके से ये लोग करने वाले हैं, जैसा कि अंदेशा है, जैसा कि देखा गया है। जब एक्सपर्ट कमेटी ने हाथ खड़े किए तो सेबी भी यही कहेगा कि ऑल इज वेल है सर जी, ऑल इज वेल है।
अब वही देखिए अध्यादेश को लेकर जो मामला है, अब इसमें पांच जजों की संविधान पीठ को सुप्रीम कोर्ट ने मामला ट्रांसफर कर दिया है। अब ये लोग तय करेंगे कि जो अध्यादेश लाकर मोदी सरकार बार बार सुप्रीम कोर्ट को चुनौती देती है, क्या यह उचित है? क्या अरविंद केजरीवाल की शक्तियों को और भी कम कर दिया जा सकता है? तमाम ऐसे फैसले अपेक्षित हैं। यहां भी सुप्रीम कोर्ट की CJI चंद्रचूड़ की अग्निपरीक्षा से कम नहीं है। उसके अलावा जो यह मुद्दा है ईडी चीफ का, इसमें तो गुरुवार को ही सुनवाई है 27 जुलाई को, और यहां क्या फैसला होता है, क्या 15 अक्टूबर तक सुप्रीम कोर्ट इस मामले को मान जाएगा? अगर मान जाता है तो इसे कहा जाएगा कि मोदी सरकार को गुमान है, अकड़ है, वो सुप्रीम कोर्ट के हर मामले में दखलंदाजी देकर उन्हें ही अकड़ दिखाएगा, चुनौती दे देगी यह सरकार और कहेगी कि हम आपको नहीं मानते हैं साहब, आपको जो फैसला देना है दीजिए, जो निर्देश देना है दीजिए, हमारी मर्जी होगी तो हम मानेंगे, नहीं होगी तो नहीं मानेंगे। इसी वजह से तो CJI चंद्रचूड़ ने कहा था कि आप लोग तब तक कमेटी बनाते रहते हो जब तक कोई फैसला आपके फेवर में, आपके मन मुताबिक नहीं हो जाता है, नहीं तो एडवर्स इफेक्ट, एडवर्स डिसीजन जैसे ही आए तुरंत आपने कमेटी बदल दी, दूसरी कमेटी, उसमें भी आपके मन का नहीं हुआ तो फिर एक और कमेटी। यह पेस्टिसाइड बैन मामले में सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी है, CJI चंद्रचूड़ ने ऐसा कहा था। वहीं मोदी सरकार के दोहरे रवैये को लेकर भी कड़ी फटकार लगाई गई थी। आपको ध्यान ही होगा, कल ही हमने एक खबर आपको बताई है नागालैंड केस में महिला आरक्षण को लेकर के। उन्होंने कहा कि देश भर में विपक्ष की सरकारों को तो आप तुरंत परेशान कर देते हैं, एक्सट्रीम स्टैंड ले लेते हैं, लेकिन आप यहां पर पल्ला नहीं झाड़ सकते जब आपके ही पार्टी के द्वारा शासित राज्यों में आपकी ही बातों को लोग नहीं सुन रहे हैं। तो, तो यह धुरमुल रवैया, यह मनमानी क्या है? न्यायपालिका को अपने जद में लेने की कोशिश करने वाले इस मोदी सरकार को अगर सुप्रीम कोर्ट से सही मैसेज नहीं मिला, सही जवाब, कड़क जवाब नहीं मिला, तो निश्चित तौर पर यह सुप्रीम कोर्ट के लिए बड़ी चुनौती बनने वाली है। CJI चंद्रचूड़ के लिए अग्निपरीक्षा है। यहां पर उनके ठोस फैसले इन सबको मैसेज दिखाएंगे कि लोकतंत्र में मर्यादा बनाकर रखिए, लोकतंत्र को कुचलने की कोशिश ना करें, संविधान के तहत चलें। यही देश के लिए अच्छा है, यही लोकतंत्र के लिए सबसे प्यारा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।